सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेग्नोलोजी वीडियो देक्टिक के लिए कोशिक हैर एंड वन्स अगेन वलकम तो माई चैनल दोस्तो स्टेबल आंड्रोइड नोगाट रेड्वी नोगाट पूर में काव आएगा यह जो सवाल है यह काफी लोगों ने पूछता है क्योंकि बीटारॉम इवजर्स के लिए रेड्वी नोट पूर में आड्रोइड नो राम होगा और श्टॉक एंडरोइड के साथ एक्स्पीयेंस करना चाहते है रेड्वी नोट फोर में तो आप काश्टम राम यूज कर सकते हैं और पिछले कुछ दिनों से काश्टम राम के लिए भी बहुत ज्यादा डीमांद था ऐसे रेडवी नोट फोर के लिए बहुत टेस्ट किया हूँ और काफी हद्द कि ये स्टेबल है हाँ दोस्ति यहाँ पे कुछ बाग्स भी है इंट्रेस्टिंग बात यह है जो कि एंड्रोइड नोगर्ट 7.1 मिलता है रेड्वी नोट फोर में एक बीटा रॉम भर्चन में जबकि इसमें आपको और भी थोरा सा अ जो बाग्स को मैं नोटिस किया हूँ उसके बारे में भी आपको बता दूंगा तो दोस्तो सबसे पहले ओपीशिया लाइने जोई 14.1 इंस्टल करने के लिए रिक्वार्मेंट के बारे में बता रहे था हूँ तो दोस्तो नंबर वान है आप फोन का बूड लोडर अन्लोक नहीं है and custom TWRP recovery installed नहीं है तो आप वीडियो का description में चेक किजिए आपको कैसे बूलोटर आनलोग करना है and TWRP custom recovery को install करना है दोनों वीडियो का ही लिंक मिल जाएगा आप वो वीडियो देग लीजिए आप इसली कर सकते है उसके बाद दोस्तों अभी आपको टोटल तीन फाइल चाहिए नमबर वान लाइने जोस 14.1 नाइटली ऑपीशियल बिल्ट कस्टम राम का फाइल नमबर 2 G Apps for Android Nougat 7.1 ARM64 अर्किटेक्चर के लिए and अगर आप अगर आप आप गूगल प्लेश्टोर को डाउनलोड करना चाहते है तो पीको भर्शन को डाउनलोड कर लिजिए and अगर आप गूगल प्लेश्टोर के साथ साथ आधर्स गूगल अप को भीचाते है तो अरो मा भर्शन को डाउनलोड कर लिजिए and number 3 last में आपको lazypasser.gip ये फाइल भी must भी चाहिए क्योंकि ये आपका ROM को verify करने में मदद करेगा तो ये तीन फाइल का जरुवत होगा आपको आपको वीडियो का description में ये सारी तीन फाइल का ही डाउनलोड निंग मिल जायागा आप वह को long press करके रखना है तो TWRP recovery mode on हो जाएगा अभी पहले आप आपका जो current ROM यूज कर रहा है उसका एक backup बना लीजिए तो उसके लिए backup option में क्लिक कीजिए दनिया से system, data, catch and boot ये चारो फाइल को tick करके swipe to backup option पे swipe कर दीजिए मैं हमीसा backup recommend करता हूँ ताकि आगर आप वापस बैक काना चाता है आपका current ROM में without any data loss तो आप restore point से easily वापस आ सकता है और ROM installation में कुछ problem होगा तो ये backup फाइले आपको current ROM में backup आने के लिए मदद करेगा आप बैक आप करने के बाद आप एक बार back करके main screen पे आईए और यहाँ पे restore option पे क्लिक करके आप एक बार चेक का लिजिए जो की successfully backup हो गया है या नहीं उसके बाद दोस्त अभी आप यहाँ पे main screen पे wipe option का उपर क्लिक कीजिए देन यहाँ पे advance wipe option पे क्लिक कीजिए और यहाँ से delvig system data and catch ये चारो फाइल को tick करके swipe to wipe option पे swipe कर दीजिए अभी उसके बाद दो बार back कीजिए देन यहाँ से swipe to factory reset पे एक बार swipe कर दीजिए तो अभी आपका phone restore हो जाएगा देन दो बार back करके आप main screen पे आईए और उसके बाद यहाँ पे आप install option में क्लिक कीजिए देन यहाँ से सबसे पहले आप lineage OS 14.1 ROM फाइल का उपर click कीजिए देन यहाँ पे swipe to confirm flash option पे swipe कर दीजिए तो अभी ही ये lineage OS 14.1 का ROM installation होना शुरू हो जाएगा दो तिन मिनिट का अंदर अंदर यह ROM flash हो जाएगा और उसके बाद back कीजिए और यहाँ पे आपको gapps फाइल को install करना है Google Play Store and Google Framework के लिए तो gapps फाइल को select करके same swipe to confirm flash कर दीजिए तो Google Play Store install होना शूरू हो जाएगा अब last में जो फाइल है lazy passer dot zip file को install करना है तो back करके lazy passer file को select करके swipe to confirm flash कर दीजिए और मास्ट भी आप lazy passer dot zip file को install कीजिए तो lazy passer install होने के बाद आप reboot system option पे click कीजिए देनिया पे do not install option पे click कीजिए तो बस अभी हो गया है और थोड़ा ही देर में आपको इस तरह का Lineage OS का animation आ जाएगा तो दोस्तों अभी Lineage OS का setup skin आ गया है यहाँ पे आप next next करके setup कर लीजिए मैं यहाँ से जल्दी से इसको एक बार setup कर लेता हूँ और उसके बाद आपको आगे बताता हूँ यहाँ पे मैं क्या-क्या अच्छा चीज नोटिस किया हूँ और क्या-क्या bugs को नोटिस किया हूँ तो दोस्तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी current Android version 7.1.2 Android Nougat और आपको यहाँ पे July 5, 2017 का Android security patch मिल जाएगा तो यहाँ पे Android version भी latest है Android security patch भी latest है तो यह काफी अच्छा बात है दोस्तों अगर आप mainly stock Android experience आते है तो आप Lineage OS को यूज कर सकते है भोल्टी supported है सारे sensors अच्छा से क instrument मिलेगा and stop camera app में ही आपको 4K video recording का option मिल जाएगा और हाँ दोस्तों इसमें आपको multi window का feature भी मिल जाएगा अब दोस्तों मैं यहाँ पे जो bugs को notice किया हूँ वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ तो number 1 यहाँ पे है sound output हाँ दोस्तों आपको यहाँ पे sound output थोड़ सा कम मिल होता है हाँ दोस्तों यहाँ पे line a.js 14.1 में charging के time में हीट होता है अभी दोस्तों फिलाल के लिए मैं जो bugs को notice किया था वो मैं आपको सीधा सीधा बता दिया हूँ हाँ यह बत साच है आपको काफे अच्छा stock android experience मिलेगा और जैसी कि line a.js का official build है तो आपको line a.js का OTA update भी मि करके बता है यह तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो like कीजिएगा, share कीजिएगा और आप चाहे तो मेना चैनल को subscribe कर सकता है So guys once again this is Koshik here and see you in the next one. Bye